क्या कोरोना की तरह ही फैलता है एमपॉक्स यानी मंकी पॉक्स? आपके भी मन में ऐसे कई सवाल उठ रहे होंगे। कुछ बड़े सवालों के जवाब हम आपको बताते हैं। एमपॉक्स यानी मंकी पॉक्स के बारे में कई बातें हो रही है, लेकिन उनमें से कुछ खास बातें आपको जान लेना बहुत जरूरी है। दुनिया के तमाम देशों में मंकी पॉक्स यानी कि एमपॉक्स के मामले में तेजी से इजाफा भी देखा जा रहा है और इसके चलते विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO global health emergency घोषित कर चुकी है। और जब ये वायरस तेजी से फैला तो लोगों के वो जख्म फिर एक बार ताजा हो गए जो कोरोना वायरस की वजह से उन्हें मिले। और इसके बाद दुनिया भर के लोगों ने एक ही सवाल पूछा कि आखिर ये क्या है एमपॉक्स, क्या ये भी कोरोना की तरह ही फैलने वाला है? और इसे लेकर World Health Organization की तरफ से एक राहत भरी भी खबर आई। WHO के वैज्ञानिकों और हेल्थ एक्सपर्ट्स ने कहा है कि एमपॉक्स नया कोरोना नहीं है और ना ही ये संक्रामक रोग है। हाँ, लोगों की चिंता इस बारे में जायज जरूर है। आपको हम इस वीडियो के जरिए विस्तार से ऐसी 5 बातों के बारे में बताएंगे जो कि आपको जानना बहुत जरूरी है और ये सवाल आपके जहन में भी जरूर उठ रहे होंगे। कैसे एमपॉक्स यानी कि ये मंकी पॉक्स कोरोना से बिल्कुल अलग है और इसे लेकर किन-किन बातों का खास ख्याल रखना है। पहली बात ये कि क्या एमपॉक्स एक नया वायरस है? एमपॉक्स यानी कि मंकी पॉक्स कोरोना की तरह नया वायरस बिल्कुल नहीं है। एमपॉक्स पहले मंकी पॉक्स के नाम से जाना जाता था और ये बीमारी साल 1958 से इस धरती पर मौजूद है। ये वायरस इससे पहले डेनमार्क के बंदरों में पाई गई। इंसान के इस वायरस की चपेट में आने का पहला मामला 1970 में देखने को मिला और वो जगह थी डीआर कांगो। और तब से पश्चिम और मध्य अफ्रीका में यह वायरस कई बार फैला है। एमपॉक्स को लेकर के ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी का ऐलान सबसे पहले साल 2022 में किया गया था। यह वायरस अब तक 70 देशों में फैल चुका है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ और सवाल हैं। क्या एमपॉक्स संक्रामक वायरस है? एमपॉक्स कोरोना जैसा संक्रामक बिल्कुल नहीं है, एक्सपर्ट्स कहते हैं। हालांकि दोनों ही बीमारियां करीब-करीब संपर्क में आने से फैलती है, ये बात सच है, लेकिन कोरोना ज्यादा तेजी से फैलता है क्योंकि ये एयरबॉर्न है। WHO यानी World Health Organization के मुताबिक कोरोना किसी इंसान के खांसने, छींकने, बोलने, साथ बैठने और इन तमाम चीजों की वजह से वो फैल सकता है, लेकिन एमपॉक्स किसी संक्रमित व्यक्ति के काफी करीब आने पर ही हो सकता है। जैसा कि आप संक्रमित मरीज की त्वचा को छू लें, शारीरिक संबंध बना लें, या संक्रमित इंसान के बिस्तर पर लेट जाएं, या फिर उसके कपड़ों का इस्तेमाल कर लें। और देर तक आमने-सामने बैठने, बात करने में भी mpox virus का एक दूसरे से संक्रमण का खतरा कुछ हद तक बढ़ जाता है।
कुछ सवाल और हैं। क्या एमपॉक्स की वैक्सीन इस वक्त मौजूद है? एमपॉक्स की वैक्सीन पहले से ही दुनिया में मौजूद है। कोरोना के मामले में सबसे बड़ी चुनौती तो यही थी कि पहले वैक्सीन बनानी होगी, उसका ट्रायल होगा और फिर उसकी मंजूरी के बाद उसका इस्तेमाल किया जा सकेगा और तब जाकर कोरोना पर काबू होगा। लेकिन एमपॉक्स से बचने के लिए वैक्सीन पहले से ही मौजूद है। एमपॉक्स स्मॉल पॉक्स जैसा ही होता है। वैक्सीन के जरिए इससे निपटने का इंतजाम 1980 में ही कर लिया गया था। जिस वैक्सीन से स्मॉल पॉक्स से निपटा जाता है, वही वैक्सीन एमपॉक्स से भी बचाव का काम करती है। खासतौर पर जब 2022 में यह बीमारी फैली थी, तब 2022 में वैक्सीन बनाने वाली कंपनी बायोरिन डेनर्की ने डेढ़ करोड़ से ज्यादा वैक्सीन डोज सप्लाई भी कर दिए थे, जो कि छिहत्तर देशों में भेज दी गई थी। इसके अलावा भी कुछ और सवाल हैं जो इसके बारे में पूरी दुनिया भर में पूछे जा रहे हैं। क्या एमपॉक्स भी तेजी से अब रूप बदलता है? वक्त के साथ क्या यह वायरस अपना रूप बदलता है, जैसा कि कोरोना में देखा गया? कुछ वायरस बहुत तेजी से अपना रूप बदलते हैं, जैसे कोरोना है, लेकिन एमपॉक्स ऐसा नहीं करता और इसकी वजह एमपॉक्स डीएनए वायरस से होता है, लेकिन कोरोना आरएनए वायरस से होता है। अमेरिकन सोसाइटी ऑफ माइक्रोबायोलॉजिकल के मुताबिक में डीएनए वायरस आरएनए वायरस तेजी से रूप नहीं बदलते। एमपॉक्स के दो स्ट्रेन हैं, पहला है क्लेड वन और दूसरा है क्लेड टू। WHO के मुताबिक अभी जो एमपॉक्स फैल रहा है वो क्लेड वन वायरस से फैल रहा है, जिसे क्लेड वन बी भी कहते हैं। और इसे लेकर World Health Organization के वैज्ञानिकों का कहना है कि फिलहाल वो अभी नहीं जानते कि क्या वन बी स्ट्रेन बाकी स्ट्रेन के मुकाबले ज्यादा तेजी से फैलने वाला है। लेकिन कुछ सवाल और भी हैं। क्या फिर से लग सकता है लॉकडाउन? क्या ये इतनी बड़ी बीमारी है? World Health Organization ने जैसे ही एमपॉक्स को इमरजेंसी घोषित किया, वैसे ही लोगों के मन में यह डर पैदा हो गया कि क्या कोरोना काल की तरह फिर से लॉकडाउन तो नहीं लग जाएगा। हालांकि इसे लेकर के WHO ने राहत वाली खबर दी है। WHO का कहना है कि एमपॉक्स के मामले में अब तक ऐसा नहीं किया गया और फिलहाल नहीं लगता कि ऐसा करने की नौबत आएगी। बीते दो सालों में एमपॉक्स अफ्रीका के 16 देशों में फैल चुका है, लेकिन अफ्रीकी सीडीसी ने किसी भी सरहद को बंद करने या फिर लॉकडाउन लगाने की बात नहीं की। अफ्रीकी CDC director general doctor Jean Kaseya के मुताबिक अभी ऐसे कोई सबूत भी नहीं मिले हैं जिसके आधार पर लोगों की आवाजाही पर रोक लगाई जाए या फिर माल के आवागमन पर रोक लगा दी जाए। जैसा कि अब तक चलता रहा है वैसा ही चलता रहेगा, ये बात भी कही गई, यानी एक बड़ा आश्वासन दिया गया है।
हम इससे निपटने के इंतजाम भी मुहैया करवाते रहेंगे, ये बात भी उनकी ओर से कही गई। उधर WHO के आपातकालीन कार्यक्रमों के executive director doctor Mike Ryan भी इससे सहमति जताते हुए दिखाई दे रहे हैं और वो बताते हैं कि एमपॉक्स ऐसा वायरस है जिसे सही समय पर सही कदम उठा करके काबू में किया जा सकता है। एमपॉक्स आमतौर पर तुलनात्मक तौर पर कम हल्का वायरस है और लोग 2 से 4 हफ्तों में इससे ठीक भी हो सकते हैं। हालांकि कुछ लोगों की हालत इससे बिगड़ी भी और उन्हें अस्पताल में भी भर्ती होना पड़ा। एमपॉक्स यानी मंकी पॉक्स से संक्रमित व्यक्ति या उससे जुड़ी चीजों के संपर्क से दूर रहकर इस वायरस से काफी हद तक बचा जा सकता है। एमपॉक्स के जख्मों या फिर दानों को छूने के बाद हाथ धोना जरूरी है। सैनिटाइजर का इस्तेमाल करके इससे बचा जा सकता है। एमपॉक्स के तमाम सवालों और उनके जवाबों से जुड़ी ये खबर आपको कैसी लगी, हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए बने रहें News18 India ओरिजिनल्स के साथ।